Hello dear student, good morning. I am Ataurrahman Noori, Assistant Professor in Department of Urdu, JT Arts Science and Commerce College for Women, Malegaon. आज की हमारी ये वीडियो मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की हयात व ख़िदमात पर मबनी सवालात बराए मश्क है। आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं S Y B A Urdu semester third का ये निसाब है, जिसमें हमने इंशाइया और इंशाइया निगारी का मुतालिया करना है। उसके बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के तीन इंशाइयों का तजज़ियाती मुतालिया भी करना है, जिस पर ऑलरेडी हम अपने तालीमी चैनल पर वीडियोस अपलोड कर चुके हैं। आप ज़रूर उनसे इस्तिफ़ादा करें। इसमें यूनिट सेकंड है इंशाइये अज़ मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी। इसमें मुश्ताक साहब की हयात व ख़िदमात का भी हमने अहाता करना है। इसी के साथ उनके तीन इंशाइये हुए मर के हम जो रुसवा, पढ़िए गर बीमार, धीरज गंज का मुशायरा, इन तीनों इंशाइयों का तजज़ियाती मुतालिया करना है। इस वीडियो में इन्हीं तमाम अहम निकात के तहत चंद सवालों को हम सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। पहला सवाल ये है, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का सन विलादत क्या है? ऑप्शन 1922, 1923, 1925 और 1926। इस सवाल का सही जवाब है 1923। अगला क्वेश्चन, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी का जाय पैदाइश क्या है? ऑप्शन कराची, लाहौर, जयपुर या फिर बनारस। सही जवाब है जयपुर। आप जाय पैदाइश को याद रखिएगा और जाय वफ़ात पर भी वीडियो के आखिर में एक सवाल आएगा, उसे भी जहन नशीन कर लीजिएगा ताकि आपको अंदाज़ा हो कि इनकी विलादत हिंदुस्तान में तो हुई मगर वफ़ात तकसीम हिंद के बाद आपने पाकिस्तान में पाई थी। अगला सवाल, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी के वालिद का नाम बताइए। स्क्रीन पर ऑप्शन ये है मोहम्मद ख़ान यूसुफ़ी, अहमद ख़ान यूसुफ़ी, अब्दुल्ला ख़ान यूसुफ़ी या फिर अब्दुल करीम ख़ान यूसुफ़ी।
जहन नशीन रहे, मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी के वालिद का नाम अब्दुल करीम ख़ान यूसुफ़ी था। अगला सवाल, हुए मर के हम जो रुसवा किस शायर के शेर का मिसरा बतौर उन्वान के मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी ने इस्तेमाल किया है? ऑप्शन मीर तकी मीर, मिर्ज़ा गालिब, मोमिन खान मोमिन या फिर ज़ौक़। यूसुफ़ी की जो किताब है हुए मर के हम जो रुसवा, ये जुमले किसी शायर के मिसरे में मौजूद है। आपको बताना है कि वो शायर मीर है, गालिब है, मोमिन है या फिर ज़ौक़ है। तो इस सवाल का सही जवाब है मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ां गालिब। शेर कौन सा है आप स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। हुए मर के हम जो रुसवा, हुए क्यों ना गर्क दरिया। हुए मर के हम जो रुसवा, हुए क्यों ना गर्क दरिया, न कभी जनाजा उठता न कहीं मज़ार होता। आप तमाम ही स्टूडेंट से गुजारिश है कि शेर की तशरीह मुख्तसर अल्फाज में वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर पेश करें। अगला सवाल, यूसुफ़ी पारे किस सोशल मीडिया के ज़रिए आम हुए? Option Instagram, Twitter, Facebook, WhatsApp. समाजी राब्ते की वेबसाइट्स के नाम आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं और सवाल कायम किया गया है कि यूसुफ़ी पारे किस सोशल मीडिया के ज़रिए से आम हुए थे। इसका सही जवाब है फेसबुक के ज़रिए से। अब ये चीज़ है क्या, इसका अंदाज़ा आपको अगले सवाल में होगा। अगला सवाल क्या है, यूसुफ़ी पारे क्या है? ऑप्शन मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी की किताबें, यूसुफ़ी का शेरी मजमुआ या फिर मुश्ताक अहमद यूसुफ़ी के मशहूर अकवाल। ऑप्शन डी यूसुफ़ी की हयात व खिदमात। तो यूसुफ़ी पारे दरअसल यूसुफ़ी के मशहूर अकवाल है जिन्हें फेसबुक के मीडियम से आम करने की एक कामयाब कोशिश की गई थी। इसीलिए कहा गया है कि यूसुफ़ी पारे फेसबुक के ज़रिए से आम हुए हैं।
अगला सवाल, चिराग तले किसकी तसनीफ है? ऑप्शन पतरस बुखारी, रशीद अहमद सिद्दीकी, मेहदी अफादी, मुश्ताक अहमद यूसुफी। जाहिर है आज की हमारी ये वीडियो मुश्ताक अहमद यूसुफी की है, इस सबब से आप आसानी के साथ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि चिराग तले मुश्ताक अहमद यूसुफी की तसनीफ है। मगर एग्ज़ाम में तकरीबन सौ सवालात होंगे, अगर उन सौ सवालों में एक सवाल इस तरह का पूछ लिया जाए तो तालिब इल्म तज़ब्ज़ुब और कश्मकश का शिकार हो जाता है या होना यकीनी है। इसलिए आप मुश्ताक अहमद यूसुफी की जो चारों किताबें हैं उनके नाम बेहतर तौर पर याद कर लें, ताकि एग्ज़ाम में जब इस तरह का सवाल आपसे पूछा जाए तो आप जवाब देने की पोजीशन में बाकी रहे। अगला सवाल, पढ़िए गर बीमार किसका इंशाइया है? ऑप्शन पतरस बुखारी, वज़ीर आगा, मुश्ताक अहमद यूसुफी या फिर ख्वाजा हसन निज़ामी। तो पढ़िए गर बीमार ये मुश्ताक अहमद यूसुफी का इंशाइया है। इस सवाल पर आपसे एक सवाल पूछता हो कि पढ़िए गर बीमार मुश्ताक अहमद यूसुफी की किस किताब में दर्ज है, किस किताब में पढ़िए गर बीमार नामी इंशाइया मौजूद है, आप उसकी निशानदेही कमेंट्स सेक्शन में करने की जहमत गवारा फरमाए। अगला सवाल, इनमें कौन सी तख्लीक मुश्ताक अहमद यूसुफी की नहीं है? ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर, सफ़ीना गमे दिल, ज़रगुज़िश्त, खाकम बदहन और चिराग तले। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं। दरियाफ्त किया गया है कि कौन सी किताब मुश्ताक अहमद यूसुफी की नहीं है। बाल्फाज दिगर इस इसमें से तीन किताब मुश्ताक अहमद यूसुफी की है। तो आपके सामने जवाब है सफ़ीना गमे दिल, ज़रगुज़िश्त, खाकम बदहन, चिराग तले। चौथी किताब मुश्ताक साहब की कौन सी है, आप कमेंट में बताने की जहमत गवारा फरमाए। अगला सवाल, मुश्ताक अहमद यूसुफी को सितारे इम्तियाज़ का एजाज़ या अवार्ड किस सन में मिला? ऑप्शन आपके स्क्रीन पर उन्नीस सौ सतानवे, उन्नीस सौ अट्ठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे या फिर सन 2000। फैक्चुअल बेस्ड नॉलेज पर नॉलेज वाला ये सवाल है।
इसका सही जवाब होगा 1999। अगला सवाल, इनमें कौन सा इंशाइया मुश्ताक अहमद यूसुफी का नहीं है? ऑप्शन, पढ़िए गर बीमार, धीरजगंज का मुशायरा, अनानियत, हुए मर के हम जो रुसवा। तो पढ़िए गर बीमार ये भी मुश्ताक साहब का इंशाइया है, धीरजगंज का मुशायरा ये भी है, हुए मर के जो हम रुसवा, इस पर हम ऑलरेडी ऊपर सवाल देख चुके हैं। रह जाता है ऑप्शन सी यानी अनानियत, वो इस सवाल का सही जवाब होगा। आपसे मेरा ये सवाल है, पढ़िए गर बीमार, धीरजगंज का मुशायरा और हुए मर के जो हम रुसवा, मुश्ताक साहब की किन किताबों में ये इंशाइये मौजूद है, उन किताबों के नाम आप कमेंट सेक्शन में दर्ज करें। अगला सवाल, जुर्रत आमोज मेरी ताबे सुखन है मुझको, जुर्रत आमोज मेरी ताबे सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदहन है मुझको। इकबाल के इस शेर में यूसुफी की एक तसनीफ का नाम बताइए। पढ़िए गर बीमार, धीरजगंज का मुशायरा, खाकम बदहन, हुए मर के जो हम रुसवा। आसानी के साथ आप बता सकते हैं कि इस शेर में जो लफ्ज़ मौजूद है खाकम बदहन, ये माखूस है। अगर इसकी इस्तिलाह की बात करें तो तफ़हीम गालिब, इस पर इस शेर के हवाले से जो तशरीह दी गई है वो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। जुर्रत आमोज यानी हिम्मत बंधाने वाली, जुर्रत दिलाने वाली, बहादुरी और दिलेरी का सबक पढ़ाने वाली। इस किस्म के और मुरक्कबात भी हम आए रोज़ पढ़ते और बोलते रहते हैं। मसलन सबक आमोज, इबरत आमोज। तो जिस तरह सबक आमोज और इबरत आमोज ये मुरक्कब अल्फाज है, उसी तरह एक मुरक्कब जुर्रत आमोज का इस्तेमाल डॉक्टर इकबाल ने अपने शेर में किया है। ताब सुखन यानी शायरी का जोर। उसके बाद फिर एक मुरक्कब लफ्ज़ है खाकम बदहन यानी मेरे मुंह में खाक। ये एक रोज़मर्रा का मुहावरा है जो उस वक्त बोला जाता है जब कोई अनहोनी बात मुंह से निकालनी हो, जैसे खाकम बदहन, कोई मुल्क टूटने वाला है।
शिकवा का यह तीसरा शेर खुदा से शिकायत करने की शुरुआत में सबसे काबिल तवज्जो शेर है। शायर कह रहा है कि मेरी शायरी का ज़ोर और इसकी और शायरी की तबोताब मुझे मजबूर कर रही है और कह रही है कि शेर बनो, जुर्रत पकड़ो और जो दिल में है कह डालो, इसलिए मेरे मुंह में खाक, मुझे खालिक कायनात से शिकायत है। गोया के अल्लाह से शिकायत करने से कबल इस तरह का मुहावरा इस्तेमाल किया गया है कि मेरे मुंह में खाक हो, यानी खाकम बदहन, जब कोई अनहोनी बात मुंह से निकालनी हो। अब जाहिर है कि खुदा से शिकवा शिकायत कोई रोज़मर्रा का मामूल तो है नहीं, अनहोनी बात है, अछूती बात है। इस सबब से डॉक्टर इकबाल ने यहाँ पर कहा है, जुर्रत आमोज मेरी ताब सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदहन है मुझको। तो इकबाल के शेर में यूसुफ़ी की एक तसनीफ़ का जो नाम है खाकम बदहन, वो छुपा हुआ है। यूसुफ़ी के हवाले से और भी बहुत सारे सवालात हैं जिन्हें हम अगली वीडियो में सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए, वीडियो के लिंक को अपने दोस्त अहबाब में ज़रूर शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।